इस्कॉन मंदिर जाने के लिए आपको अंधेरी रेलवे स्टेशन पर उतरना होगा। अंधेरी रेलवे स्टेशन पर उतरकर प्लेटफॉर्म नंबर एक से जैसे ही बाहर जाओगे तो आपको बस स्टॉप दिखाई देगा और बस स्टॉप के बगल में ही बस डिपो है, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा बस डिपो में आप जाइए। वहाँ से आप जुहू के लिए बस पकड़िए। जुहू के लिए बस पकड़ेंगे तो आपको सीधा वो इस्कॉन मंदिर के नज़दीक छोड़ देगा। वहाँ से आप पैदल चलकर पहुँच जाएंगे इस्कॉन मंदिर पर। तो यहाँ पे ये देख रहे हो मुक्तेश्वर देवालय है ये, और इसके सामने ही Iskon Temple है और ये मंदिर जुहू बीच के नज़दीक है। तो यहाँ पे जैसा कि देख रहे हो, जब बस से आप आओगे तो आपको दस रुपये से कम टिकट प्राइस लगेगा, या या फिर आप वहाँ से पैदल भी आ सकते हो। गूगल मैप को ओपन करके आप पैदल भी आ सकते हो इस मंदिर में, या फिर आप रिक्शे से आओगे तो रिक्शे से आओगे तो साठ सत्तर रुपये के आसपास जाएगा, और अगर आप पैदल आओगे तो आधा घंटा के आसपास लगेगा। तो जैसा कि देख रहे हो यहाँ पे एंट्री हो रही है और यहाँ से सामने आप चप्पल रख सकते हो। चप्पल का कोई प्राइस नहीं है, मतलब यहाँ पे कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा, फ्री में आप चप्पल रख सकते हो। जब यहाँ पे आप चप्पल रखोगे तो वो आपको एक टोकन देंगे, टोकन लास्ट में आप उनको दोगे तो वो आपको चप्पल देंगे। और सामने देख रहे हो, सामने आप एकदम सामने वहाँ पे हाथ पैर धोइए, धो, हाथ पैर धोने के बाद जाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो सामने देख रहे हो सब लोग हाथ पैर धो रहे हैं और फ्री में हाथ पैर धो सकते हो। और यहाँ पे मंदिर का एंट्री गेट है, यहाँ से आप प्रसाद खरीद सकते हो या फिर बिना प्रसाद का भी आप अंदर जा सकते हो। और जैसे ही आप एंट्री मारोगे तो देख रहे हो यहाँ पर आपको बगल में कुछ छोटे-छोटे मूर्तियाँ लगाई गई हैं। यहाँ पे देख रहे हो भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को संदेश दे रहे हैं गीता का। और यहाँ पे हिरण्यकश्यप का वध हो रहा है और यहाँ पे भग, भगवान राम जो है युद्ध कर रहे हैं। तो इस तरह से आपको कई मूर्तियाँ दिखाई देंगी साइड में जब आप जैसे ही इस मंदिर के अंदर एंट्री लोगे। तो यहाँ पे देख रहे हो बहुत सारी मूर्तियाँ यहाँ पे हैं, एकदम कांच में ये पूरा पैक है, लेकिन तो आप बाहर से देख सकते हो। और यहाँ पे जब देखोगे थोड़ा सा आगे आओगे तो ये भगवान कृष्ण की मूर्ति बनाई गई है। यहाँ पे भी देख रहे हो टोटल तीन मूर्तियाँ बनाई गई हैं। तो आप वीडियोज तो यहाँ पे लेना मना है, लेकिन बहुत से लोग फिर भी सब लोग वीडियो निकालते ही हैं, तो ऐसा ज़्यादा कोई रोकता नहीं है। तो यहाँ पे देख रहे हो आप वीडियोज निकाल सकते हो। यहाँ पे भजन भी होता है और इसके जस्ट बगल में प्रसाद भी मिलता है। साठ रुपए का प्रसाद आप ले सकते हो घर पे ले जाने के लिए। और जब थोड़ा सा आगे आओगे तो यहाँ पे देख रहे हो भगवान विट्ठल का ये मूर्ति है। और इसके बाद में ये देखिए त्रिमूर्ति महादेव का मूर्ति और यहाँ पे भगवान गणेश महाभारत लिखते हुए और व्यास जी उनको बोल रहे हैं और भगवान गणेश महाभारत लिख रहे हैं। और यहाँ पे देख रहे हो भगवान विष्णु और उनकी धर्म पत्नी लक्ष्मी जी और ऊपर ब्रह्मा जी का फ़ोटो लगा हुआ है। फ़ोटो नहीं, मूर्ति लगा हुआ है। तो आप आइए यहाँ पर बहुत अच्छे से आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। और यहाँ पे भजन भी होता है और भजन भी आप उनके साथ गा भी सकते हो, बैठकर भजन सुन भी सकते हो। तो यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ बुक भी खरीद सकते हो और ये देख रहे हो यहाँ से पूरा दिखाई दे रहा है। तो ये सामने एंट्री गेट है, फिर सामने ये देखिए यहाँ से थोड़ा सा दूर से जब ऐसा लोगे फ़ोटो तो तीन मूर्ति आपको दिखाई दे रहा है, तीन जगह रखी हुई है। और वहाँ पे आपको भजन करते हुए भी दिखाया है। और इसके बाद आप बाहर जैसे ही जाएँगे तो यहाँ पे आपको नाश्ता करने की भी छोटे-छोटे स्टॉल मिल जाएँगे जो कि काफ़ी सस्ते में ही नाश्ता देते हैं। प्राइस पूछने के बाद ही नाश्ता लीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और यहाँ पे आप भगवान कृष्ण का फ़ोटो भी खरीद सकते हो। वहाँ पे अगर गौ दान देना है तो आप गौ दान भी दे सकते हो, या फिर आपको नहीं भी देना है तो आप नहीं दे सकते, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। तो जैसे ही आप गेट से बाहर निकलेंगे तो लेफ़्ट साइड में बाथरूम है तो वहाँ पे जा सकते हो, और राइट साइड में बाहर जाने का रास्ता है। तो यहाँ पे सीधा जाओगे तो बाहर जाने का रास्ता है, और इसके पीछे जब लेफ़्ट साइड जाओगे तो वहाँ पे आपको बाथरूम दिखाई देगा। जैसा कि सामने देख रहे हो वहाँ पे बाथरूम है, और बगल में देख रहे हो लोग नाश्ता कर रहे हैं, पानी पूरी, समोसा, चाट। तो यहाँ पे आप पैसे देकर नाश्ता कर सकते हो। और सामने जो है फ्री में प्रसाद मिलता है शाम के टाइम पे, तो वहाँ पे आप प्रसाद लेकर खा सकते हो। तो यहाँ बगल में ठंडा पानी फ्री में मिल जाएगा। ये देख रहे हो बगल में लोग पानी पी रहे हैं, तो वहाँ से आप पानी पी सकते हो। फ्री में ठंडा पानी भी है, नॉर्मल पानी भी है, तो ले सकते हो।
और यहाँ पे सामने देख रहे हो फ्री में जो प्रसाद मिल रहा है उसके लिए लोग लाइन लगाए हुए हैं। यहाँ पे आज चाट दे रहे हैं तो डेली अलग अलग प्रसाद देते हैं तो आज के टाइम पे कुछ अलग चाट था तो चाट दे रहे थे खाने के लिए। और यहाँ देख रहे चप्पल आप लास्ट में जब बाहर आओगे तो चप्पल का चप्पल का जो टोकन था, टोकन देकर अपना चप्पल ले सकते हो, उसके लिए आपको चार्जेस नहीं देना होगा। और आपको यहाँ पर एक बार ज़रूर आना चाहिए, बहुत ही अच्छा लगेगा। और इसके बगल में ही जुहू बीच है, वहाँ पे भी आप जा सकते।